Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। हमारे साथ Abdul Kadir जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, और हम लोग इसलिए इकट्ठा हुए हैं क्योंकि गया सुरक्षित सीट पर क्या आकलन रहेगा, क्या समीकरण रहेगा, किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी, स्पष्ट तौर पर आपको बताने की कोशिश करेंगे हम। Abdul Kadir जी काफ़ी लंबे समय से गया को कवर करते रहे हैं और इन्हें ज़मीनी हकीकत का पता है। मैं भी यहाँ दो दिनों से घूम रहा हूँ और जगह-जगह जाकर हमने जायज़ा लिया है कि यहाँ पर जो, वैसे तो यहाँ बारह उम्मीदवार हैं, पहले आपको बता दूँ, और जिसमें मुकाबला जो है वो महागठबंधन के कुमार सर्वजीत, जो कि आरजेडी के की तरफ से उम्मीदवार हैं, पूर्व कृषि मंत्री रहे हैं बिहार सरकार में, और उनके अपोजिट में जीतन राम मांझी, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री। तो मुकाबला काफ़ी दिलचस्प है। एक और तथ्य इसमें काफ़ी आपको दिलचस्पी पैदा कर सकता है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार जीतन राम मांझी यहाँ से चुनाव लड़े थे और उनका मुकाबला हुआ था कुमार सर्वजीत के पिता से, राजेश कुमार से, और आज जीतन राम मांझी का मुकाबला बेटे के साथ है, मतलब राज, राजेश कुमार के बेटे के साथ है। उस समय राजेश कुमार जीते थे जनता दल से। तो तीसरी बार चुनाव मैदान में है जीतन राम मांझी, अस्सी वर्ष के लगभग हो चुके, उनासी कह लीजिए। तो यहाँ मुकाबला, मतलब यहाँ भी मुकाबला चाचा भतीजे का ही है। Abdul Kadir जी, ये बताइए, चाचा भतीजा तो पूरा देश में, मतलब हर जगह देखिए तो चचे भतीजा का लड़ाई है
ये रिश्ता तो बहुत बदनाम हो चुका।
राजनीतिक तौर पर,
राज, राजनीतिक राजनीतिक तौर पर राजनीतिक तौर पर बहुत ही बदनाम रिश्ता हो गया ये।
यूपी से लेकर बिहार से लेकर सब जगह मतलब चाचा भतीजा की लड़ाई। तो इसमें चाचा भतीजा में कौन है उन्नीस, कौन है बीस?
देखिए, जो भारतीय परंपरा रही है तो इसमें उसके अनुसार तो जो सीनियर होता है चचा ही को बीस माना जाता है।
हम्म, चचा बीस बना, हम्म,
लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि चचा जो है, ये जैसे बिहार में एक कहावत प्रचलित है कि गुरु गुड़ और चेला चीनी, तो वो भी हो सकता है।
चल चीनी हो, वो भी हो सकता है। हाँ, वो समय समय की बात है।
हाँ,
लेकिन हम लोग बहुत गए गया के, और जहाँ जहाँ गए जिस इलाके में, देखिए स्पष्ट तौर पर ये नज़र तो आता है कि जात एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। जात, जिस जाति के मोहल्ले में चले जाइए, जिस जाति के गांव में चले जाइए, तो वो उस जाति का, तो ये गया में भी है मतलब।
ये बिहार में एक कहावत है कि वोट और बेटी जो है वो जात को दी जाती है।
हम्म, हम्म, अच्छा,
और ये पूरे नॉर्थ इंडिया में, लेकिन बिहार में, और यही वजह है कि शायद यही वजह है कि बिहार में अभी तक बीजेपी अपने बल पर सरकार नहीं बना पाई है, इसलिए कि यहाँ का जो कास्ट कॉम्बिनेशन है वो रास्ते में आ रहा है।
यहाँ मतलब राम राम पूरा नहीं चलता है,
नहीं, यहाँ राम राम तो चलता है, लेकिन कास्ट डोमिनेट कर जाता है उस पर, उससे डोमिनेट कर जाता है।
उसे डोमिनेट। ये बताइए Abdul Kadir जी, आप काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर आप कवर कर रहे हैं, तो कास्ट इक्वेशन क्या है, कास्ट इक्वेशन क्या कहता है इन दोनों उम्मीदवारों को अगर हम देखें सामने रख के तो?
देखिए, एक एक बहुत दिलचस्प बात आपको हम बता दें कि पिछले चुनाव में तीसरे नंबर पर नोटा यहाँ आया था, ती, तीसरे थर्ड पोजीशन पर नोटा था।
अच्छा,
और जहाँ तक कास्ट कॉम्बिनेशन की बात है तो एक बात यह स्पष्ट है कि 2011 के सर्वे के इस सेंसस के अनुसार गया में लगभग 30 प्रतिशत दलित हैं, 12 प्रतिशत मुसलमान हैं। ये तो ऑफिशियल आंकड़े हैं, और लोगों की क्या, क्या जात वाइज ऑफिशियल नहीं पता चलता है, लेकिन एक गेस वर्क किया जाता है।
नहीं पता चलता है।
जैसे पूरे बिहार में यादव चौदह परसेंट है, उस एवरेज से गया में कुछ ज़्यादा है, तो सोलह परसेंट सत्रह परसेंट, हाँ हर हाँ हर जगह नहीं, मतलब ओवरऑल बिहार में चौदह परसेंट है, लेकिन गया में चौदह परसेंट से अधिक है, तो सोलह परसेंट, सत्रह परसेंट, अट्ठारह परसेंट, यानी सोलह से अठारह परसेंट मान के चल सकते हैं।
हम्म, ज़्यादा है तो यादव तो हर जगह ज़्यादा है। हाँ, ज़्यादा है। लेकिन गया में एक चीज़ बड़ा दिलचस्प है कि हर बार हम औरंगाबाद भी गए थे, वहाँ थोड़ा ये था कि भाई बार बार एक ही उम्मीदवार के रहने से कुछ नाराज़गी दिखी लोगों में, लेकिन गया में हर बार नया उम्मीदवार, ये ये एक बड़ा मतलब ये आपके लिए प्लस पॉइंट है कि माइनस पॉइंट?
हाँ, ये ये देखिए, ये स, सब सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि सिर्फ ईश्वर चौधरी है जो तीन बार यहाँ से चुनाव जीते हैं, अन्यथा दो बार से ज़्यादा कोई नहीं जीता है।
कोई नहीं।
दो बार रामस्वरूप राम जीते हैं, दो बार हरी मांझी जीते हैं, और बाकी लोग तो एक ही टर्म में निपट निपट गए हैं।
अभी तो मैं देख रहा हूँ कि 2009 में हरी मांझी थे, 14 में भी, और 19 में विजय मांझी हो गए।
हाँ, हरी मांझी और चौदह में भी हरी मांझी, हाँ, विजय विजय मांझी हो गए।
अब इस बार देखिए कौन मांझी हैं या कुमार कुमार सर्वजीत हैं।
मांझी मांझी अच्छा देखिए, अभी तक अगर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो यहाँ पर ईश्वर चौधरी जो बहुत ही पॉपुलर एमपी थे, वो तीन बार चुनाव जीते, और वो ना मांझी थे ना पासवान थे, वो पासी जात से थे। लेकिन अभी जो सिचुएशन है उसमें उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो यहाँ का रिप्रेजेंटेशन या तो मांझी ने किया है या पासवान ने किया है। और एक बहुत ही दिलचस्प बात जो आपको बता दें उन्नीस सौ इक्यानवे की, कि शायद कम से कम बिहार में पहली बार, हो सकता है कि देश में भी पहली बार ऐसा हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में कि बिहार कांग्रेस और बीजेपी एक साथ चुनाव लड़ी थी।
अच्छा,
पार्टी का उम्मीदवार था उनके, लेकिन उनकी प्रायोरिटी ये थी कि जनता लालू के कैंडिडेट राजेश कुमार को हराना है, तो लोकल लेवल पर एक अंडरस्टैंडिंग हो गई। अब लोकल लेवल सेंट्रल लेवल से तो अप्रूवल यही होगा। नतीजा ये हुआ कि बीजेपी जो जिसका स्ट्रांग होल्ड माना जाता है उसके कैंडिडेट की जमानत गया में जब्त हो गई। और उसकी वजह ये नहीं थी कि उनकी पॉपुलैरिटी कम थी, उनकी वजह ये थी कि इन लोगों ने डिसाइड किया इनफॉर्मली कि दोनों अगर मैदान में रहेंगे तो जीत राजेश कुमार की निश्चित हो जाएगी। अगर किसी एक को हम लोग सपोर्ट कर दें और उसमें राय जी थे कांग्रेस के नेता यूपी के, पुराना नाम भी भूल रहे हैं, उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और यहाँ के लोकल बीजेपी के लीडर्स से उन उनकी मंत्रणा हुई और ये तय पाया कि हम लोग कांग्रेस के कैंडिडेट को, तो ऐसा शायद आपने कभी नहीं देखा होगा, नहीं देखा होगा।
नहीं ना, हम कहीं मतलब कांग्रेस और बीजेपी एक साथ, हालांकि सरकार अगर कहा जाए तो नब्बे में लालू प्रसाद यादव ने जो सरकार बनाई थी बिहार में, तो उसमें बीजेपी ने सपोर्ट किया था।
हाँ, एक एक साथ ये, ये पहली बार। बीजेपी ने सपोर्ट किया था, लेकिन कांग्रेस और बीजेपी, बीजेपी दूसरी पार्टियों के साथ आई है, लेकिन कांग्रेस और बीजेपी का कभी कम्बिनेशन नहीं रहा।
हाँ, ये गया एक पहली है
लेकिन गया में वो भी इनफॉर्मल है, फॉर्मल नहीं हुआ था ये, लेकिन इनफॉर्मल इसलिए कि आप सोचिए कि जब जो पार्टी यहाँ की विनिंग पार्टी रही है हमेशा, या नंबर दूसरे दूसरी पार्टी रही है, उसके कैंडिडेट की जमानत जब्त हो जाए और गया टाउन सीट जहां बीजेपी को सबसे ज़्यादा लीड मिलती है, वहां बीजेपी कैंडिडेट नगिया देवी को कुछ सौ वोट आए थे।
फॉर्मल नहीं। हम्म हम्म अच्छा,
तो वो उसकी वजह ये थी कि अंडरस्टैंडिंग ये हो गई थी। और एक और दिलचस्प बात उस सिलसिले में यह है कि उस वक्त मैं टाइम्स ऑफ इंडिया के लिए कर रहा था और हमने चुनाव से पहले ये बात बता दी कि हाँ, लिखित बात बता दी कि एज ये अंडरस्टैंडिंग हो गई है।
ये आपने लिखी थी बात ये?
भाजपा वालों को इतना बुरा लगा कि उन्होंने अखबार जलाया, लेकिन रिजल्ट ने इसको कंफर्म कर दिया कि भाजपा और कांग्रेस एक साथ चुनाव लड़ी।
हम्म तो गया तो मोक्ष की भी धरती है ये तो, मतलब <laughs> यहाँ कुछ भी मोक्ष प्राप्ति के लिए कुछ किया जा सकता है। दूसरी बात ये भी है कि आरजेडी का ट्रैक रिकॉर्ड कुछ अच्छा नहीं रहा है यहाँ पर, अगर देखा है पृष्ठभूमि में तो इक्यानवे में जनता दल से जीते थे राजेश को, और एक बार 2004 में आरजेडी के राजेश मांझी जीते थे।
हाँ, ये जनता दल से, हाँ हाँ, ये राजेश मांझी जी थे।
उसके अलावा तो मुझे लगता है लगातार बीजेपी और पिछली बार सीट मिलने की वजह से जेडीयू, हाँ मतलब एनडी, हाँ हाँ एनडीए से जीते।
मैंने वो एनडीए, बल्कि ये कहें कि एनडीए उसके एनडीए एनडीए एनडीए
तो क्या कारण है कि आरजेडी का उस तरह का जोर यहाँ पर नहीं पकड़ पाता, जबकि यादव भी ज़्यादा है, मुस्लिम भी कम नहीं है, जो उनका कोर वोटर है।
हाँ। हाँ हाँ कोर वोटर, हाँ। देखिए उसकी जो वजह है, जैसे गया पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूंसी में छः असेंबली सेगमेंट्स हैं, जिसमें दो असेंबली सेगमेंट्स ऐसे हैं कि जहां आरजेडी की दाल नहीं गलती, गया टाउन और वजीरगंज।
कौन कौन? एगो गया सर, हाँ वजीर,
तो दूसरी कंस्टिट्यूंसी में जो लीड भी लेते हैं तो गया टाउन आकर के उसको मेकअप कर देता है, मेकअप कर देता है।
हम्म मेकअप कर देते, तो यही वजह है कि तो इस बार क्या लग रहा है, इस बार भी पुराना ही ट्रेंड चलेगा या फिर कुछ बदलाव?
यही यही वजह। देखिए इस बार
कुमार सर्वजीत कुछ चूंकि युवा हैं, एक उनके में प्लस पॉइंट ये है,
हाँ देखिए वो युवा होने के उनके पास, हाँ राजनीति में युवा ही माना जाएगा उसको।
मतलब पचास साल के युवा हैं। <laughs> हाँ बिल्कुल।
तो दोनों को वो युवा हैं और हम ये भी मान सकते हैं कि कुछ अनुकंपा वोट भी मांझी जी को मिल सकता है। अनुकंपा वोट ये कि अब वो खुद भी बोल रहे हैं शायद, और लोग जान रहे हैं कि उनका ये अंतिम चुनाव है।
अंतिम चुनाव है।
तो हम लोगों की परंपरा भी रही है कि आखिरी विदाई जो है ठीक ठाक से कर दी जाती है।
नहीं नहीं, मांझी जी ने तो ये भी कहा है कि भाई हम आ, हमारे ही रिपोर्टर ने पूछा कि संतोष मांझी को अब खड़ा करने वाले थे, आप क्यों खड़ा हो गए? तो बोले पब्लिक ने कहा कि भाई आ, संतोष मांझी अगर जीतते तो सांसद बनते और मैं जीतूंगा तो केंद्रीय मंत्री बनूंगा। तो ये लोग कह रहे हैं, मतलब वो नहीं कह रहे हैं।
देखिए, हाँ नहीं, नहीं, हमारी जो जानकारी है कि जो इंटरनल सर्वे आया था, बीजेपी ने भी कराया और लोगों ने भी एनडीए के, उसके अनुसार उन लोगों को लगा कि संतोष मांझी ये सीट नहीं निकाल पाएंगे।
नहीं, अच्छा
तो कैंडिडेट इसलिए मांझी जी की इच्छा ये थी कि ये संतोष मांझी ही बने यहाँ, लेकिन भाजपा नेतृत्व ने हमारी जानकारी के अनुसार उनसे कहा कि ये चुनाव संतोष मांझी शायद नहीं निकाल पाए, इसलिए आप ही को मैदान में आना होगा।
अच्छा अच्छा, तो मान के चला जाए कि एज मांझी जी को।
आ, बहुत बहुत ही दिलचस्प मुकाबला है, कांटे की टक्कर है, लेकिन स्लाइट एज हम मांझी जी को देंगे।
तो चलिए, तो यो Abdul Kadir जी काफ़ी समय से यहाँ पर जम, ज़मीन की हकीकत को जानते हैं और निश्चित तौर पर इन, इनका जो कहना है उसमें दम तो होगा ही। वैसे हम लोग भी पूरे जो कंस्टिट्यूएंसी है, लोकसभा जो क्षेत्र है, वहाँ का हमने भ्रमण किया है, हमने लोगों से बातचीत की है। एक उनके प्लस पॉइंट ये हो सकता है कि भाई आखिरी चुनाव है उनका, लोगों में थोड़ी सहानुभूति है। तो दूसरी तरफ कुमार सर्वजीत को भी है कि वो यंग हैं, वो कुछ और कर सकते हैं। तो काफ़ी दिलचस्प मुकाबला है और 19 तारीख को मतदान होगा। निश्चित तौर पर आ, हम तो कह ही सकते हैं कांटे की टक्कर है, लेकिन एज यहाँ पर हमेशा से एनडीए को मिलता रहा है, तो इस बार भी मिल सकता है। अभी थोड़ा वक्त है, इस इस वक्त को अब देखिए किस प्रकार से कन्वर्ट कर पाते हैं लोग।
नहीं, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर ये होगा कि चिराग पासवान कितना वोट ट्रांसफ़र करा पाते हैं एनडीए, पासवान वोट है और हाँ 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 और जो गली मोहल्ले में जो बात चल रही है आ, उसके अनुसार मैं इस पर यकीन नहीं करता हूँ, लेकिन आ, कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि चिराग पासवान की सिंपैथी सर्वजीत के साथ पर्सनल सिंपैथी है, और राम इनके पिताजी भी जो है वो एलजेपी में, वो तो हर पार, वो रहे हैं दूसरी पार्टी, कई पार्टी में एलजेपी में रहे हैं, एलजेपी में रहे।
हाँ, पासवान वोट भी बदू, क्योंकि पासवान जाति के हैं कुमार सर्वजीत। एलजेपी में ही थे जब रहे हैं कई पार्टी। चलिए, तो गया से आप आए हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। गया से आज के लिए इतना ही, नमस्कार।